हेलो दोस्तो वेलकम टू डोगी शोगी यूट्यूब चैनल मैं राजीव और आज की इस एपिसोड में हम बात करेंगे जर्मन शेफ़ड ब्रीड की फिमेल के बारे में जो की सेल के लिए अविलेबल है बहुत ही बैतरीन क्वालिटी की 14 महीने की फिमेल है दोस्तो अभी तक इसके पपीज नहीं हुए फेरेश फिमेल है और इसका जो फादर है वो डारेक्ट इंपोर्ट है आगे वीडियो में आपको complete information मिल जाएगी तो वीडियो को complete जरूर देखिएगा और फिमेल के जो owner का contact number है वो मैंने description box में दे दिया है वहाँ से आप directly जो उनके पास contact कर सकते हो अगर अभी तक आपने channel को subscribe नहीं किया है तो please subscribe करके bell icon को press कर दीजिए ताके future में आने वाली हर एक वीडियो की notification आपको मिलती रहे और आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो ये वो फिमेल है दोस्तों काफी अच्छी quality की है quality आप लोग देख सकते हो फिमेल की anatomy, body structure, color marking और angulation सब चीजे जो है काफी अच्छी है इसकी जो age है दोस्तों वो 14 महीने है और seller ने बताया कि भी 2 महीने पहले ये heat पे आई थी लेकर इसकी जो mating है वो नहीं करवाई थी तो fresh फिमेल है अगर किसी भाई को breeding के लिए या फिर घर में रखने के लिए कोई अच्छी फिमेल चाहिए हो तो आप इनके पास contact कर सकते हो जैपूर राजस्थान इनकी जो है location है और इसके father की photo में आगे आपको वीडियो में दिखाऊंगा बात करें दोस्तों कि इसके coat के बारे में तो smooth coat में female है और age location मैंने आप लोगों को इसके बारे में बताई दिया चोदा महीने की female है जैपूर राजस्थान location है अगर आपको पसंद है तो जल्दी से जल्दी contact करें क्योंकि सिर्फ एक single female ही available है तो चलिए अब आपको इसका जो father है वो दिखा दिता हूँ ये इसका father है दोस्तों काफी अच्छी quality का male है और direct import दो गई है तो अगर आपको breeding के लिए भी चाहिए तो आप बिल्कुल purchase कर सकते हो काफी strong breed line की female है mother side भी काफी अच्छी है दोस्तों और female की quality भी काफी प्यारी है इसके बारे में दोस्तों दो information आप लोगों को बतानी रह गई थी एक तो ये female आपको without paper मिलेगी मतलब इसके साथ आपको KCI papers नहीं मिलेंगे papers के साथ थोड़ी costly होने के कारण इसको जब शुरू में ही without paper purchase किया गया था और दूसरी चीज़ दोस्तों इसका जो price है वो 50,000 है 50,000 रुपे इसके लिए demand की गई है बाकी की information के लिए price में negotiate होगा या फिर नहीं होगा और भी अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप directly female के owner से contact कर सकते हो description box में उनका contact number दिया हुआ है वहाँ से आपको each and every information मिल जाएगी चैनल पर अगर आपको अपने dogs की या फिर puppies की video post करवानी है तो screen पर दिखाए दे रहे number पर आप मेरे पास whatsapp message कर सकते हो अपने dogs की या फिर puppies की complete details के साथ पिछले कुस दिनों से regular videos ना आने का कारण यहीं था दोस्तो कि मेरे पास इन दिनों में कोई भी अच्छी quality के dogs की या फिर puppies की add जो है वो नहीं आई और कोशिश यहीं रहती है कि भी अच्छी quality के puppies हो और underage बच्चे ना हो चाहे उसके लिए मुझे एक दिन वेट करना पड़े या फिर चार दिन या फिर दस दिन वो कोई समश्या नहीं है इसको sale करने का कारण मुझे यहीं बताया दोस्तो seller ने कि अभी फिलाल वो इसकी care जो है वो नहीं कर पा रहे है तो इसी कारण मुझे दे रहे है बाकि अच्छी healthy और active female है body structure, anatomy, काफी अच्छी female कि अगर आपको purchase करने हैं तो आप ले सकते हो वीडियो को complete देखने के लिए दोस्तों आपका धन्यवाद अगर अच्छी लगी हो तो like जरूर करें आपको कोई question है तो आप comment box में पूछ सकते हो तो धन्यवाद दोस्तों चलिए मिलते हैं next वीडियो में करते हैं